नमस्कार स्रियकाल स्लावालुकूम एससाइटूब एक वाफिर स्वागत करते हैं मैं देवेंदर सिंग लड़ू यह बैपास है पिहार के जीले हैं उन जीलों के बसे मिलता है बैरिया बस स्टेंड अब यहां पर आये हैं इन नहर है वैसे भी कहा जाता है कि पटना को को साफ सफाई नहीं करे तो पूरा पटना डुब जाएगा अब कहने का मतलब यह है कि कुछी दिनों बाद मांसुन दस्तक देने वाली है अगर यह सफाई ढंक से अगर नहीं हो तो फिर भगवान भरोस्य हो जाएगा पटना को बचाने के लिए आप साथ भूल रहे हैं प पटना में बहुत ही भयानक तबाई हुई थी पूरा पटना डुब गिया था वैसे भी नगर विकास मंत्री से बिहार के उपमुक मंत्री तारकी सोर परसाज जी ने भी दावा किये थे 31 माई तक जितने भी गड़े है या पूल पुलिया है या फिर नाला उड़ाही का काम है पूरा हो जाएगा यहां पर तमाम यहां पर बढ़कर लगे हुए हैं कच्रा अभी निकाला जा रहा लेकिन अंदर का मलवा अभी जस के तस है यहां कुछ सराप की बोतले भी है मिली है यह पील्ड लेक्ष्राब है यह देख लाता है कि यह है पूरा पाणी जो भी गंदा पाणी रहता है रुजमर्रा के जिंगे जो यूज करते घर में उसका पानी इसी नहर में आता है तो मांसुन आने में देड़ नहीं है आने के बाद यह पूरा लब अलब हो जागा पूरा पटना डूब जागा यहां के जो बरकर है इनसे भी एक जनकाड़ी काना मोलब से चाहता है आजपाल मातो जी कब से सफाई कर रहा है दू महीना से चुर आप अवह एक जसके तस्थे हैं रोज वहाथा है जो के चाहनते हैं चो क्छलाया हूआ रहता है और अंदर में जो मलबा जो दबाे उस अंधर में तरक कादो हूं पर जाएगा पानी पर से निकल रहा है तो तो ब नीचे का मलवा जे तो दबी किया है कि खतरनाख हो जाएगा जी चलिये बहुत बहुत धन्य बात दो महीना से यह लोग छान रहे यहां पर चान-चान के यहां पर जो भी कछणा जो देख रहे हैं इकठा कर रहे हैं लेकिन अंदर का मलवा भीजी है सचित हो जए यह पठना वाले सरकार लाख दावे कर ले कागजी है यहाँ पर च्छनार रहा है उसके अलाबा कुछ नहीं है देखिए जहां मशीन लगना चाहिए वहां मसीन नहीं बेड़ा कहने का मकसद है कि सरकार भी सचेथ हो जाए उच्प मक्या नहीं हो hu अब नीचे बड़ा मसीन से नशुखादबनी नंश लगा है सुनली जे भई मसीन अभी नहीं लगा है अब क्यों लगेगा जब मांसून जब आ जायगा तो लगेगा कि मसीन से निकालेगा फिर पानी जमाओगा तो फिर नाले में घूसेगा यही न जनकारी हमको देना है तो आप लोग सचेत हो जाएए हम कहेंगे तो सही बात कहेंगे यहां किस लिए हमाएं तप्ती धूप में गंदगी में आपको दिखलाने के लिए हमाएं यही छलाया हुआ कच्रा पड़ती द रब्बा है और सराब का बोतल है और कुछ नहीं है तो सरकार से रिक्वेस्ट करेंगे मानिनिये हमारे बिहार के सम्मानित उप्प मुक मंत्री सर नगर विकास मंत्री तरकिशोर परसाजी यह नाला उडाही वला पड़वी जल सा ध्यान दिजिए और जल से जल मसीन लगा क अगर इसको अंदर का कच्रा निकल बादी बस आओर हमको कुछ नहीं कहना है एससाइटी वाप देखते रहिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए हम आपसे एतना ही बीजा लेते हैं जय ही